चलिए देखे बेटा अब हम लोग कल जहां पर थे class को जहां हमने leave किया था वही से start करेंगे और कल आपने देखा था कल हमने आपको पढ़ा दिया था isomers तो alkene के isomers हमने कल आपको पढ़ा दिये थे alkene के isomers अब हमारे syllabus में तो नहीं है बट अब देख लेते हैं क्योंकि यहां पर आगया है तो isomers of different alkene आई बस समझ में तो isomers of different alkene में तो alkene की भी अलग-अलग structure बनते हैं अब देखे पहले वाले में तो कोई structure बनेगा कि नहीं क्योंकि एक ही double bond है दो कॉर्बने कुछ करने ही सकते इसके तीन वाले में भी कोई isomer नहीं बनेगा क्यों नही alkene की बात हो रही तो कहीं हमपर double bond establish करना पड़ेगा तो यह मैंने double bond यहां पर establish कर दिया और आपको पता है कि alkene में भी 3 carbon में कुछ हुए नहीं था तो alkene में 3 carbon में कुछ नहीं होने वाला है जो भी start होगा वो किस से start होगा 4 carbon से चलिए तो 4 carbon की बात करते हैं 3 carbon में भी isomerism start करता हूं तो देखो इसे में start करता हूं carbon 1 carbon 2 carbon 3 carbon 4 तो एक तो इसका structure यह हो गया hydrogen जोडने के बाद एक ऐसा देखेगा बेटा CH3 हो जाएगा यहां पे CH बनेगा यहां पे double bond C है दो हो गए और एक हैच बनेगा और एक CH3 गिन लीजिए hydrogen total 8 है यस बेटा ठीक है ना यस सर चलो यह हो गया पहला structure अब देखे अगर मैं इस double bond को यहां shift करनो तो भी एक possibility है C, C, C and double bond C यह देखे यह भी एक possibility है तो यहां पर क्या बनेगा यहां पे यहां पर यह बनेगा CH3 इधर बनेगा CH2 और इस दिदर bond इधर पर बन जाएगा CH yes only 2 CH2 तो 3, 2, 5, 2, 7 और एक 8 बिल्कुल सही है 8 hydrogen अभी भी है बोलो आ गया समझे बिटा चलिए एक structure और क्या बन सकता है C है यह C है इस carbon को मैं यहां डाल दूँ और directly हां बिटा बोलो second वाले को भी isomer बोलेंगे हां second वाला भी isomer है क्यों नहीं है second वाल आईसोमर है क्योंकि structure अलग-अलग हो गया है मगर यहां पर यह जो isomer है यह double bond की position change होने की वज़े से आया है आई बस समझ में न तो इसमें chain नहीं बनी है बट double bond इसमें position अलग हो गया है clear है तो यह बन गया है अब देखे यदि इसकी बात करूं में chain isomerism की chain की बात करूं में तो यह क्या बनेगा यह बनेगा CH3 यहां पर है C 1 2 3 4 पूरे तो घेर लिए तो चार ही हो गए यहां पर बनेगा CH3 और double bond CH2 अभी बिगिन लो है ना आ गया समझ में तो इसके total मेरी नजर में तीन isomers possible है और वाकई में तीन isomer ही possible है ठीक है अब इनके नाम की यह बात की जाए इसमें नाम भी लिखा है तो नाम भी बता देता हूं मैं देखो बेटा यहा है तो इसका नाम क्या बनेगा इसका नाम बनेगा ब्यूट कार्बन और फिर दूसरे नंबर पर इन लगा है तो इसका नाम होगा ब्यूट टू इन और इसका क्या नाम होगा देखे इसका नाम होगा ब्यूट वन इन क्योंकि पहले नंबर पर इसका नाम होगा ब्यूट व इन ये वाला देख कैसे बनेगा ये तो ये तीन है ओके तीन कार्बन मतलब प्रोपीन है और सेकेंड कार्बन पर मेथिल लगा है तो क्या बनेगा टू डैस मिथाइल प्रोपीन तो इसका नाम होगा टू मिथाइल प्रोपीन चलिए चेक करते हैं तो इसका टू मिथाइल प् करना है की नी करा मैंने कि नहीं क्यों वो तो पैरेंट्स चेन के अलग है ना वे थो पर एंटेन पर भाहर है तो टूम में थाइल आया ना सबस्टिटूट के लिए टू मिथाइल और प्रोप है और एक नंबर पे कार्बन लगा हुआ है एक नंबर पे वो लगी हुई है इन लगी हुई है समझ में आया लो तो सर अपनको पहले सब्सिटुेट ग्रूप जो उसको मेंशन करना होता है फिर उसके बाद बॉन्ड कहाँ पे कैसा हो बताना है इक लगी है तो यह देखी यह हमारे हो गये आपने ओपन चेन में मैंने बताया थे आपको जो मैंने बताया था कि hydrocarbon में सबसे पहले हमारे पास याद होगा आपको hydrocarbon मैंने दो बताये थे एक मैंने बताये थे open chain और एक मैंने बताये थे close chain याद है बिटा तो open chain में मैंने दो group बताये थे आपको open chain में मैंने बताये थे टो ग्रूप में open chain में था saturated और एक थे unsaturated तो saturated में अल्केन आता मुझ भी पढ़ लिया हमने unsaturated में alkane और align नाता ही हमने पढ़ लिया अब close chain की बात कर रहे तो close chain में दो आएंगे close chain में भी आएगा saturated मतलब close chain वाला alkaline और close chain में saturated मतलब की double सिंगल बाइड वाला इसमें भी आये गा, यह देखते हैं close chain compound, heading डाली एए copy में closed chain compound, यानि कि बंद chain वाले compound, तो close chain वाले सबसे पहले जो single bond वाले हैं, closed chain वाले जो saturated bond होते हैं बिटा, इनको हम बोलते हैं чис low qui क्या नाम है, है जाएक्लो एल कि या ना में इनका डाउट ने बीट बोलो बोलो बीटा क्या रहा हुट है जो थर्ड आपने यूटे इन का आपने जो थर्ड आई समर बताया उसमें जो सब्सेट्ट वें ग्रोप है उसमें डबल फोन लगा के एक और आई समर नहीं बना सकते मैं आपको बता रहा हूं एक सेकंड एक मिलट वेकर एक अर्जेंट कॉल आ रहा है मैं पात कर लूँ इसमें हम डबल बोन लगा देंस चेड़ आफ कार्बन चेन तो चलो और देखो आप देखो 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 ओके देखो देखो ऐसे यह था एवन टू थरी फोर थर्ड मैंन मैं कार्बन को नीचे भेजा है नो इसमें इधर भेज़ा है ना इसी फिया तो आप क्या बेटा देखो अभी मैंने इस्ट्रक्चर बनाया है इससे इससे बनाया है वो मेंने ये करा है कि प्रबन को इधर भेज दिया है और double bond मैंने इधर set किया है यही न डबल bond इधर set किया है अगर आप क्या कह रहे हो कि यह double bond इधर ले आओ इधर की बोल रहे हो नीचे ले आए चलिए अगर नीचे ले आता हूँ मैं तो मैं देखता हूँ कि नीचे लाने पर क्या हालत होती है हाँ, ओकी, ये हो गया अब मुझे ये बताओ बेटा कि ये और ये अलग हैं कि एक ही चीज है डिफरेंट, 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 डिफरेंट चलो देखो functional group double bond वाला है, ओके है की नहीं है functional group double bond वाला है तो rule ये कहता है कि अपनी main carbon chain को select करो parent carbon chain ये होगी की नहीं होगी, बताओ हाँ, सर अब इस वाले में parent carbon chain ये होगी की नहीं होगी, बताओ बोलो बोलो चलिए अब इस वाले में देखिए अब यहां पर मेरे पास जो है डबल बॉन्ड पर यह इस पे लगा हुआ है और इसको मैं नाम देता हूँ तो यह है वन यह है टू यह है थ्री अब देखो नाम यह दी लोगे तो टू मिठाइल वन प्रोपीन प्रोपवनीन अब वन भी क्या लगाने से क्या मतलब वो तो यहां भी जाएगा तो वन इधर ही से काउंट हो जाएगा और इसका भी नाम क्या होगा टू मिठाइल प्रोप वन इन बोलो क्लियर क्या है यह ज़िए चली तो हम बात कर रहे थे अब साइक्लिक स्ट्रक्चर की या साइक्लिक साइक्लो हाइड्रो कार्बन की तो cyclic hydrocarbon में मैंने आपको बताया है यह alkane ही होते हैं और इसमें दो group मैंने बताया थे आपको कि या तो cyclic में दो बताया थे एक saturated एक unsaturated saturated की जो family का नाम होगा cycloalkane, okay, saturated की जो family का नाम होगा cycloalkane, cyclo मतलब closed compound तो close के लिए minimum कितने carbon के जरूरत पड़ेगी, तीन की, तो बेटा, ये जो compound सबसे छोटा इसका बनेगा उसका नाम हो cycloalkane की जगा है propane, cyclo-pane, okay, आया समझ में? चलो, इसका नाम देखलो, cyclo-propane, अब यदि इसके structure की बात करो, तो दो तो pack हो चुके हैं, एक hydrogen यहाँ, एक hydrogen यहाँ, एक hydrogen इधर, और एक hydrogen इधर, और एक hydrogen इधर, जो compound बनेगा, या तो skeleton form में ऐसे दिखा लो, and यदि आपको वैसे दिखाना है, तो CH2, CH2 and CH2, like this, the compound will be like this, तो यह आपकी पास है, this is called cyclopropane, done, so this is called cyclopropane, done, okay, so अब देखे, cyclopropane है, अब आप देखे, यह पहचान सकते हो, इसमें 4 carbon है, इसका नाम क्या होगा स्वास्ती? तो cyclopropane, this one, cyclopropane, और यह अब होगा, cyclopropane, हाँ, बेटा, इसका जनरल फॉर्मॉला लेख लो, cycloalkene का, CnH2N, मतलब जो अलकीन का फॉर्मॉला होता है, वही इसका फॉर्मॉला होता है, जितने carbon, उसके double hydrogen, जितने carbon, उससे double hydrogen, युवराच चैटर निकल के exercise कर लो, बेटा, ठीक ना, जितने carbon, उतने double hydrogen, चलिए, अब इसको पढ़ना शुरू करते हैं, रेखे, पढ़ो बेटा, वैना सीरीज, जितने स्यरीज वकल्स, अबना सीरीज ऑटम्स अंटेड दूब च्ठलू कंड्स, झाल अधनानस चीलोओर ठार श 밝혔क रिकालीगवधन,लगर, उनलगर, उनलगर्ण, उनलगर्ण, इसक acabar, तो आपको क्या करना पड़ेगा दोनों एंड से एक एक हाइडोजन आपको निकालने पड़ेंगे दोनों एंड से एक हाइडोजन निकालने पड़ेंगे ये लाइन अगर आपको समझ में नहीं आई तो मैं explain कर देता हूँ जैसे मान लीजे आपके पास normal butane था normal butane का formula था normal butane का formula था CH3, CH2, CH2, CH3 थाना बेटा बोलो येस सर्फ अब मैंने क्या किया मैंने एक hydrogen नहां से remove कर दिया एक hydrogen मैंने remove कर दिया left से तो ये बन गया CH2 ये भी बन गया CH2 और इधर से भी एक hydrogen remove कर दिया तो ये क्या बन गया CH2 दोनों bond हैं अगर मैं इनको घुमा करके join कर दूँँगा तो ये मेरे पास बन जाएगा CH2 CH2 कौन वाले हैं से ये वाला CS2 जोड़ा हुआ है राइट वाला और दोनों के एक-एक बॉंड खाली थे मतलब एक-एक इलेक्ट्रॉन थे दूसरे की तलास थी तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन जो दिख रहे हैं ये आपस कोविलेंट कंपाउंड बना गए कोविलेंट बॉंड बना गए आया स साइक्लो एलकेन और फॉर्वाला बनेगा C-N-H2-N क्योंकि दो हाइड्रोजन अलग हो गए क्लियर है ना ये सब्सक्राइब चलिए तो इस तरीके से हमको करना था ये साइक्लो कंपाउंड हो गए हमारे चलिए पढ़िए ब्यूटेन एंड साइक्लो ब्यूटेन दोनों के फार्मूले तो सेम है ये बात तो माननी पड़ेगी बट दोनों की स्ट्रक्चर अलग है तो यह कहलाएंगे structural isomers, okay दोनों की structural लगए लगए, हाँ बेटा बोलू Sir, इसमें रिखा हुआ है butene and cyclobutene तो सही तो है न, butene का formula क्या होता है, C4H8 butene का formula क्या होता है, C4H8 और cyclobutene का formula भी क्या होता है, C4H8 हाँ है न हाँ सर but butene का bond कैसा बनता है, C, C, C और C, कहीं पर double bond लगा तो ये बन गया butene और ये cyclobutene कैसा बनता है ऐसा, ऐसा, ऐसा आया न तो क्या हुए ये, isomers हुए की नहीं हुए बताओ ये ये, isomers ठीक है न clear चलिए अब इसके बाद हम देखते हैं अभी आपने कैसे compound देखे बिटा अभी अभी मैंने आपको बताए कि cyclic compound थे, cyclic में आपने देखे saturated देखे ना बिटा saturated, मतलब single bond वाले अब देखो cyclic में unsaturated मतलब cyclic रहेंगे और साथी साथ क्या रहेंगे, double bond रहेगा क्योंकि triple की तो जगह बनीगी नहीं बिटा cycle में, तुम करके देख लो जैसे तुम चाहोगी कि मैं cyclic में triple bond लगा लूँ, लगाए लिए लिए लिए, कैसे कुशिश करके देख लो ये carbon है, और ये भी carbon है, तुम चाहोगे मैं एक जगह कहीं triple bond लगा लूँ, एक, दो, तीन, ये देखो ये तुमने triple bond लगाया है, अब ये आपने triple bond लगाया है, तो, इस वाले carbon की वैलेंसी जो है, अभी से ही 4 हो गई है, और इस वाले carbon की वैलेंसी भी अभी से कितनी हो गई है, 4 हो गई है, ठीक है, तो इस की carbon की वैलेंसी 4, और इस carbon की वैलेंसी 4, अब hydrogen लगाने के लिए, इस के पास और इसके पास कोई जगह नहीं बचेगी केबल यह hydrogen लगा पाएगा बट प्रैक्टिकली ऐसा कोई compound पॉसिल नहीं है तो triple bond जो होता है वो support नहीं करता है समझ में आया है तो देखते हैं अब triple bond वाले जो मैं बात कर रहा था unsaturated cyclic hydrocarbon तो unsaturated cyclic hydrocarbon का example बेंजीन यह हमारे इसले बस में है benzene ओके benzene जो है यह organic compound है और यह कैसा है cyclic है बट unsaturated cyclic है यह लिख लो unsaturated cyclic hydrocarbon तो यह cycliclic in वाली उसमें आता है नहीं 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 साइकलो एलकीन वाली काटेगरी में नहीं आता है इनका नाम जो है cycliclic in नहीं पड़ा इनका नाम कुछ और पड़ गया है ना दिखा जाए तो वैसे ही कुछ कुछ होना था नाम मगर इसमें एक डबल बॉंड नहीं रहता है इसमें कई डबल बॉंड रहते हैं इसलिए इनका नाम cyclic in नहीं पड़ा इनका नाम कुछ और पड़ा आपको नाम याद करना पड़ेगा इसका नाम है बेंजीन तो बेंजीन का फॉर्मला क्या होता है C6H6 मतलब इसमें 6 कार्बन होंगे तो किस तरीके से 6 कार्बन एड होंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ कि 6 कार्बन कैसे अटैच होंगे बिटा यह को 1, 2, 3, 4, 5, 6 ठीक है स्वास्ति क्लियर हो गया अब 6H6 है मतलब की 6 हाइडोजन अटैट कर दीजिये तो एक हाइडोजन ही यहाँ एक हाइडोजन ही यहाँ एक हाइडोजन ही यहाँ पर एक हाइडोजन यहाँ पर एक हाइडोजन यहाँ एक हाइडोजन यहाँ यहाँ पर एक हाइडोजन यहाँ यहाँ now what is the thing you can observe that हर carbon valency जड़ा count करो 1, 2, 3 3 valency है मतलब एक कम है so मैं यहाँ पर क्या दे सकता हूँ एक double bond दे दूँगा अब इसकी valency देखो कित्ती हो गई 4 हो गई कि नहीं हुई बताइए yes sir इसकी भी 4 हो गई complete कि नहीं हुई हाँ sir हो गई अब देखो बत इसकी 3 है तो एक double bond मुझे alternate यहाँ देना पड़ेगा yes sir ठीक है ना एक double bond मुझे यहाँ देना पड़ेगा और इसकी भी 4 हो गई फिर मुझे एक double bond यहाँ देना पड़ेगा yes तो यह structure बन गया बेंजीन का बन गया ना बिटा yes sir अच्छा अब आप उसे कह सकते होगी sir आपने double bond इधर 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 दिया क्या आप double bond जो है alternate position पर नहीं दे सकते थे मतलब sir यहाँ यहाँ और यहाँ नहीं दे सकते थे तो मैं बिल्कुल दे सकता था तब भी इनकी valency फोर फोर हो जाती yes or no yes sir okay मतलब double bond जो है यह देखा जाए तो एक scientist थे क्या कुले थे या डेवार थे उन्होंने यह बताया था कि जो double bond होता है यह गूमता रहता है इसलिए benzen का finally ring structure आया वो double bond गूमने की वज़े से बीच में ring बना दी जाती है कि कि किसी किसी position पर double bond यह यहां one, three, five पर रहता है और कहीं कहीं पर two, four six पर रहता है तो इसलिए benzen का ring structure भी देखो बिटा connection group यह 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 देखो आपको यहां पर benzen की दो double bond की alternate structure दीख रही है कि नहीं दीख रही है यह सर हाँ, मतलब एक तरीके से क्या कर रहा है double bond चल रहा है न हाँ, सर हाँ, तो double bond के चलने को explain करने के लिए कि यह double bond जो हर जगे move होता रहता है इसके लिए क्या किया गया इसके लिए double bond की जगे वहाँ पर बीच में एक circular ring प्रोवाइड की गई समझ गए तो यह जो finally structure है बिटा यह कहलाता है ring structure benzene को ऐसे देखा जाता है, ओके चलिए बिटा पढ़ो, benzene benzene is an benzene is an organic compound with the molecular formula C6H6 it is a six carbon ring hydrocarbon in which carbon atoms are joined by alternating double and single bonds sometimes a circle is used inside the hexagon as an alternative to represent the six pi electron exactly, six pi electron, बेटर double bond को pi electron भी बोलते है double bond जिन electron से बनता है, उनको हम बोलते है pi electron ठीक है ना, जैसे एक होता है single bond, एक होता है double bond तो देखो, मैं बता देता हूँ, single bond में दो electron पेर करते हैं उपर उपर के, तो ये जो electron पेर करके single bond बनाते हैं बेटा, इनको बोलते है sigma electron note कर लो, class 11 में याद आईगी आपको मेरी ये कहलाएंगे sigma electron जो single bond बनाते हैं ओके, और जो double bond नीचे वाले bond बनते हैं double bond दूसरा bond होता है इसको बोलते हैं pi bond और इसको बनाने वाले जो electron होता है कोने पर इनको बोलते हैं pi electron clear है भीटा यह सूर तो डबल बॉंड वाले पाइ इलेक्ट्रण देख लिए इनको पाइ बॉन्ड बूलते हैं बॉन्ड को और पाइ अगली बात करते है होमो लोगाश सीरीज तो हो मोलाश सीरीज क्या है है हो अभी हापने पड़ ली है अभी अभी अपने देखी थी Aisomereism देख लिए है अब हम Homologas सीरीज के बारें बता रहे हैं आपने देखा जब हमने Elkane की दर्षन किये तो हमें एक बड़ी सी सीरीज मिली देखी ज़रा Elkane की मैं आपको वापस याद दिलाता हूँ कि Elkane में हमने क्या देखा था हमने अलकेन में देखा था कि जो हमारे सीरीस से कंपाउंड आ रहे थे पहला कंपाउंड था CH4, दूसरा कंपाउंड था C2H6, तीसरा कंपाउंड था C3H8, देन था C4H10 और इस तरीके से ये कंपाउंड की सीरीस आंगे बढ़ रही थी हर पिछले कंपाउंड से अगला वाला कंपाउंड प्लस CH2 करने पर बन रहा है, मतलब एक कारबन बन रहा है और दो हाइडरोजन बढ़ रहे हैं, यस और नो? यस सर्व ऐसे आप अलकीन को उठा लो, चाहे आप अलकाउंड को उठा लो, हर पिछले कंपाउंड से अगले कंपाउंड में जाने में, प्लस CH2 का जनरेशन गैप इनवाल हो रहा है, है ना? प्लस CH2 का, यस तो है क्या, मतलब ऐसी सीरीज, जिनके फंक्शनल ग्रूप तो सेम हो, फंक्शनल ग्रूप मतलब जाती, जाती क्या हैंगी? केन, A, N, E है ना, जैसे किट्टू सर्मा पिन्टू सर्मा, कुक्कू सर्मा ये सारे के सारे मास में increase होते जा रहे हैं कितने से? CH2 से कार्बन का कितना मास होता है? 12 और 2 हाइडोजन का कितना? 2 मतलब 14 यूनिट मास increase करने पर जो सिरीज बनती जाते हैं इसमें 2 लगातार कंपाउंड की बीच में CH2 का गैप होता है ऐसी सिरीज को हम बोलते हैं होमोलोगस सिरीज और ये जो कहलाते हैं इसके जो मेंबर होते हैं इनको हम बोलते हैं होमोलोग H-O-M-O-L-O-G-U-E These members are called These members are called होमोलोग L-O-G-U-E And the series is called होमोलोगस सिरीज And the members are called होमोलोग Clear? Yes sir Yes so one by one So there is a change of CH2 unit In between each successive compound Successive compound Yes So प्ड़ोबटा A series of organic compound A series of organic compounds Having similar properties In which the successive members Differ by a CH2 group Is called a होमोलोगस सिरीज Yes So ये CH2 group से Bond CH2 group से जो होती है उसको होमोलोगस सिरीज बोलते हैं And होमोलोगस सिरीज के कुछ example दिएगा है बेटा ये देख लो ये ऐलकेन की होमोलोगस सिरीज है ये ऐलकेन परिवार है ये एलकीन परिवार है और ये एलकाइन परिवार है इसमें छोटु मेंबर से बड़े मेंबर की तरब जाने पर आप गिन लो कहीं पर भी आपको CH2 का फरक आएगा इसमें भी CH2 का फरक आएगा और हर मेंबर में इसमें भी कितने का फरक आएगा CH2 का अब बात करते हैं characteristics of homologus series तो अभी अभी मैंने बताया कि characteristics की बात की जाये तो इसका नाम क्या किट्टू, पिट्टू, सर्मा, पिंटू, शर्मा तो हैं तो सब के सब ये शर्मा तो कि इनके नाम के आंगे क्या जुड़ा हुआ है एन मतलब सब के functional group same होते हैं और functional group किसको define करते हैं इनकी chemical property को ये शर्मा है तो ये भी non-wage नहीं खाएगा ये भी non-wage नहीं खाएगा ये भी non-wage नहीं खाएगा मतलब जितने भी homologus series के member होंगे कोई भी non-wage नहीं खाएगे क्योंकि सारे के सारे कौन से परिवार के हैं स्वास्ती अलकेन अलकेन परिवार के या non-wage की बात की जाएगा तो शर्मा फेमिली से हैं बोलो है न clear मतलब अगर हम अलकेन की बात करते हैं अलकेन के perspective में मतलब ये सभी member की chemical property क्या होंगी same की different same to same same to same बिलकुल सही इनकी chemical property same होगी बट नीचे जाते जाओगे तो इनका size जो है बढ़ता जाएगा ऊपर वाला element पतल जाएगा और नीचे वाला atom compound मोटू होता जाएगा मज में आया ना क्योंकि नीचे जाने पर आपका size जो है इनक्रीस अपो रहा है ठीक है प्रॉब्लम येस सफ चलिए तो पढ़िये वही characteristics of homologous series पढ़ो all the members all the members of homologous series follow a general formula for example all alkenes follow a general formula C and H2N plus 2 all alkenes follow a general formula C and H2N H2N exactly all alkenes all alkenes follow a general formula C and H2N minus 2 two successive members of a series differ by a minus minus नहीं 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 that is bond CH2 group okay मतलब इसमें CH2 का फरका आएगा yes second all the all the members of a homologous series showed similar chemical properties in a homologous series the molecular mass of members increases with increasing number of carbon atoms and the molecular mass differ by 14 between two successive members समझ में आया ये मतलब जो molecular mass 14 से बढ़ता जाएगा समझ में आ गया ना ओकी नेक्स्ट members of a homologous series show gradual change in the physical properties like boiling point melting point solubility etc melting point or boiling point is directly melting point upon boiling point अई अपन नहीं है बेटा वो और है और है और है ऑस तरक Eyeschein की proportional to molecular mass हाँ तो melting point जितना ज्णा ज्णा आपका जितना ज्णा आपका मास बढ़ता जाएगा उतना ज्यदा melting point बढ़ता जाएगा उतना ज्यदा उसका boiling point भी बढ़ता जाएगा क्योंकि molecular mass बढ़ रहा है ठीक ना मतलब number of atom ज़्यादा हो रहे हैं तो उनका melting point और balling point दोनों बढ़ता जाएगा and solubility decrease होती जाएगी मतलब उपर के hydrocarbon जो होते हैं उनका molecular mass कम होता है तो वो easily soluble होते हैं मगर नीचे वाले जो hydrocarbon होते हैं वो soluble नहीं होते हैं समझ में आ गया? Yes sir कोई दिकत चलिए तो कल अब जो है अब इसके बाद हम अगली topic कल करेंगे functional group जो की यहाँ पर आपका carbon का एक देखा जाए तो लगभग part कल finish हो जाएगा तो कल हम discuss करेंगे carbon का topic जो है functional group वो उसमें almost सारे functional group हम एक बार में ही cover कर देंगे कुछ जादा नहीं है